sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में अपना दमखम दिखाने के लिए तैयार है और मैं चंद्रकांत सेठे आपको लेके जाता हूँ दुनिया की सबसे बड़ी टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता 10PL इंटरनॅशनल में। तर या सर्व क्रिकेट रसिकांचं या ठिकाणी हार्दिक असं स्वागत असणार आहे या sharjah इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियममध्ये. टेनिस बॉल क्रिकेट गलीतून सुरू झालं होतं आणि ते मात्र मोठ्या इंटरनॅशनल स्टेडियममध्ये आलेलं आहे. आणि या इंटरनॅशनल स्टेडियममध्ये येण्याचा मोठा वाटा कुणाचा असेल तर पेट्रोमॅन, अ, त्याचबरोबरीने आरिफभाई आणि या, या तमाम क्रिकेट रसिकांच्या साक्षीने आज या ठिकाणी तुमचं सर्वांचं स्वागत करतो आणि तुम्हाला घेऊन जातो टेनिस बॉलच्या दुनियेतील संपूर्ण विश्वातील सर्वात मोठी क्रीडा स्पर्धा अर्थातच 10PL यांच्या दिशेने चालू होणारा सामना SBC Lions versus Eleven Warriors. Tennis cricket विश्वातील तारे सितारे आज मात्र दुबई, अ, sharjahच्या दिशेने तुम्हाला येताना पाहायला मिळतील, ज्यामध्ये संपूर्ण मोठमोठे एक स्टार खेळाडू ज्यांचं मात्र छोट्या छोट्या गावातून सुरुवात झाली, छोट्या छोट्या शहरातून सुरुवात झाली आणि ती सुरुवात आज मात्र त्यांना आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमच्या दिशेने घेऊन गेली जगातील सर्वात मोठी टेनिस बॉल क्रिकेटची स्पर्धा खेळण्यासाठी. या ठिकाणी आपण, अ, Tayyara dot com present 10PL powered by Nafia tours and ट्रॅव्हल्समध्ये सर्वांचं हार्दिक स्वागत आहे. फलंदाजीसाठी सज्ज होतोय अर्जुन आणि सुमित ही जोडी, तर गोलंदाजीसाठी झहीर फ्रॉम, अ, पाकिस्तान. पहिला चेंडू स-, खोलवर टप्प्याचा टाकण्याचा प्रयत्न होता, शॉर्ट स्क्वेअर लेगच्या दिशेने तटवला जातोय. पहिली धाव या ठिकाणी घेतली जाते, धावसंख्येचा श्री गणेशा या ठिकाणी होतोय. खूप मोठा पल्ला आहे टेनिस बॉल क्रिकेट. एकेकाळी, अ, हाच टेनिस बॉलचा क्रिकेट, अ, छोट्या छोट्या गावांमध्ये खेळला जायचा, छोट्या छोट्या गल्लीमध्ये खेळला जायचा, रस्त्यावर खेळला जायचा, परंतु आता जर पाहिलं तर खूप मोठी झेप घेतली आहे. यूट्यूबच्या माध्यमातून टेनिस बॉल क्रिकेट आपल्याला पाहायला मिळत असताना आज जर पाहिलं तर आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमवर ज्या मैदानामध्ये.
प्लेचं सर्कल हे भेदावंच लागणार आहे. परंतु या ठिकाणी आतापर्यंत वर्चस्व गाजवले ते गोलंदाजाने आणि सुमित सारख्या बलाढ्य फलंदाजाला जखडून ठेवण्यात यशस्वी झालाय हा गोलंदाज झहीर. झहीर खूप मोठी क्रीडा स्पर्धा या ठिकाणी आपण पाहतोय. प्रत्येक जण टेनिस क्रिकेट विश्वातील आपले एक स्वप्न घेऊन या ठिकाणी दाखल झालाय, वेगवेगळ्या देशातून या ठिकाणी दाखल झालाय आणि आंतरराष्ट्रीय स्तरावरीलची ही स्पर्धा, जागतिक स्तरावरची टेनिस बॉल क्रिकेट स्पर्धा आपण पाहतोय. पुढचा चेंडू झहीरचा ऑफस्टंपच्या बाहेर टाकला गेला होता. आता थोडासा जास्त पिचिंग जर पाहिली तर ऑफस्टंपच्या जास्त बाहेर होती आणि स्वैर चेंडू पंच करुणाकर कोटियन यांच्या माध्यमातून दिला जातोय. धावसंख्या एकने पुढे जाते, धावसंख्या जाऊन पोहोचते ती तीन धावांवर. पहिलं षटक मार्गस्थ असताना टेनिस बॉल क्रिकेटने खूप मोठी उंची अलीकडच्या कालावधीमध्ये गाठताना पाहायला मिळत आहेत. भारताबाहेर देखील खूप मोठ्या प्रमाणावर या स्पर्धा होताना पाहायला मिळत आहेत, परंतु आपण जगातील सर्वाधिक मोठी क्रीडा स्पर्धा पाहतोय 10PL. बिग हिट करण्याचा प्रयत्न, चेंडू हवेत जाईल. सुमित ढेकळेच्या बॅटमधून निघालेला फटका, क्षेत्ररक्षक चेंडूवर येत आहेत आणि, अ, झेल या ठिकाणी पकडला जातोय. सुमित ढेकळे सारखा एक, अ, बलाढ्य फलंदाज.
परत नक्कीच परतणार आहे. त्याची जागा घेण्यासाठी पाहूयात कोणता फलंदाज मैदानात येतो. टेनिस बॉल क्रिकेट संपूर्ण विश्वाच्या नजरा आमच्या देखील संपूर्ण मुंबई महाराष्ट्रातून देखील सर्वांच्या नजरा या स्पर्धेकडे या मॅचकडे लागलेल्या असतील, कारण महाराष्ट्रातील मोठमोठे खेळाडू या मॅचमध्ये आहेत. पर त्याचबरोबरीने करीम खान खूप चांगली गोलंदाजी या ठिकाणी पाहायला मिळते. पॉवर प्लेच्या या षटकामध्ये कोणतीही संधी दिली गेलेली नाहीये गोलंदाजाकडून फलंदाजांना. करीम खान बॅटिंगसाठी मैदानात येत आहेत. अर्जुन याच्या बरोबरीने फलंदाजीसाठी मैदानात दाखल नक्कीच या ठिकाणी होताना पाहायला मिळतील. तीन धावांवर पहिला धक्का या ठिकाणी बसतोय. बाद होऊन माघारी परततोय तो सुमित ढेकळेसारखा फलंदाज. झहीर अचूक टप्प्याच्या गोलंदाजीने फलंदाजाला अक्षरशः हैराण करून ठेवलं होतं आणि तदनंतर मोठा फटका मारण्याच्या प्रयत्नात सुमित बाद झालेत. अर्जुनसाठी टाकलेला हा चेंडू अपील केला गेला, थोडासा आपटापा पडल्यानंतर आतमध्ये चेंडू येतोय, शरीराचा वेध या ठिकाणी घेतला गेला आणि अपील या ठिकाणी फेटाळले जा जात आहे. अतिशय चांगली गोलंदाजी या ठिकाणी पाहायला मिळाली आणि धावसंख्या जर पाहिली तर तीन धावांवर पहिल्या षटकाच्या समाप्तीनंतर. या अगोदरचा सामना आपण पाहिला तर विजयी ठरला होता. या अगोदरच्या सामन्यामध्ये एक पॅसिफिक व्हेंचर गतवर्षीचे विजेते योगेश पेनकर आणि कंपनी ज्या पद्धतीने त्यांनी विजय साजरा केला, गतवर्षीच्या विजेत्याच्या साजामध्ये ढंगामध्ये हा सामना या ठिकाणी त्यांनी जिंकला आणि त्याचबरोबरीने दुसऱ्या नक्कीच दुसरा सामना आपल्यासमोर येतोय. दोन बलाढ्य संघ, एका बाजूला प्रथमेश पवार असेल, त्याचबरोबर भूषण पाटील असेल, असे मोठमोठे खेळाडू पाहायला मिळत आहेत. तर दुसऱ्या बाजूला आपल्याला पाहायला मिळत आहेत सुमित ढेकळे आणि त्याची संपूर्ण टीम यांच्यामधील बलाढ्य सामना आपल्यासमोर या sharjah इंटरनॅशनल स्टेडियमवर आपल्याला पाहायला मिळतोय. ज्या ठिकाणी हे तेच मैदान आहे ज्या ठिकाणी जावेद मियांदाद यांनी चेतन शर्माच्या शेवटच्या चेंडूवर जो षटकार मारला होता आणि एक अजूनही आठवण मात्र प्रत्येक क्रिकेटच्या चाहत्याला त्या षटकाराची असणार आहे. हे तेच मैदान आहे ज्या ठिकाणी मात्र बावीस एप्रिल एकोणीसशे अठ्ठ्याण्णव रोजी भारतरत्न सचिन रमेश तेंडुलकर यांच्याकडून मात्र वादळ आल्यानंतर जी काही स्फोटकी खेळण्यात खेळी खेळण्यात आली होती, हे तेच मैदान आहे ज्या आपण कधी आयुष्यात विसरू शकणार नाही आहे. आणि हे तेच मैदान आहे ज्या मैदानामध्ये भारतरत्न सचिन रमेश तेंडुलकर यांनी तब्बल नऊ शतकं ठोक सात शतकं जरूर ठोकलेले आहे. हे तेच आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदान आहे. तर जाऊयात मॅचच्या दिशेने पुन्हा एकदा. सद्दाम सद्दाम गोलंदाजी मार्कवर सज्ज होतील. तर फलंदाजीसाठी या ठिकाणी करीम चांगला चेंडू होता, कव्हरच्या दिशेने लोअर फुलटॉसमध्ये चेंडू कव्हरच्या दिशेने खेळण्याचा प्रयत्न होतोय. एकदा पूर्ण केला, दुसऱ्या धावेसाठी कॉल दिला जातोय, माघारी पाठवलाय. अपील या ठिकाणी जोरदार करण्यात आलंय, परंतु अपील, अ, फेटाळण्यात आले. धावसंख्या एकने पुढे जाते, धावसंख्या जाऊन पोहोचते ती चार धावांवर. पप्पू तोडकर ज्याने हा हे क्षेत्ररक्षण केलं, सध्याच्या घडीला जर पाहिलं तर जबरदस्त फॉर्मात असणारा फलंदाज आहे, आज दाखल झाला आहे आणि ज्यांनी ज्यांनी चांगला परफॉर्मन्स केला तो मात्र या मैदानाच्या दिशेने आले येताना पाहायला मिळतोय. कौतुक करावं लागेल आयोजकांचं. तुम्ही भारताच्या किंवा जगाच्या कोणत्याही कानाकोपऱ्यात राहा, चांगला परफॉर्मन्स दिला असेल तर तुम्हाला या मैदानात येण्याची संधी मिळते. आणि तेच यावर्षी जर पाहिलं, मंगेश वेती असेल, गिरीश कोचरेकर असेल, पप्पू तोडकर असेल, ही नवनवीन नावं आज या ठिकाणी येत आहेत. पुढचा चेंडू फुल टॉस, बिग हिट केला जातोय, मोठा फटका या ठिकाणी खेळला गेला आणि, अ, तयारा मॅक्सिमम सिक्सर, सीमारेषा पार, षटकार. नो बॉल देखील या ठिकाणी पाहायला मिळाला. बीमर घोषित केला जातोय. अ, धावसंख्या जर पाहिली तर अकरा, eleven, loss of one wicket. दुसरं षटक पुन्हा एकदा फ्री हिट असणार आहे. फुल टॉस चेंडू जर कमरेच्या वर असेल तर तो मात्र, अ, नो दिला जातो पंचांच्या माध्यमातून. फ्री हिट देखील असणार आहे. तर पाहूया अर्जुन, बिग हिट, अ, पुन्हा एकदा आणखीन एक मोठा फटका या ठिकाणी खेळण्याचा प्रयत्न. फ्री हिट होती आणि फ्री हिटचा फायदा या ठिकाणी फलंदाजाला होताना पाहायला मिळणार आहे. धावसंख्या एकने पुढे जाणार आहे. Score card, अ, twelve,
बारा.
Loss of, uh, one wicket, uh, eleven Warriors.
हा Eleven Warriors बॅट्समॅन. नाही, Eleven Warriors नव्हती. पेट्रोमॅन
Eleven Warriors आणखी एक मोठी टीम जी मात्र मोठमोठ्या स्पर्धा सातत्याने खेळताना आपण पाहतोय. सुमित ढेकळे ज्या संघात आपल्याला पाहायला मिळतोय, आज एका मोठ्या पुन्हा एकदा चांगला संघ, चांगली टीम घेऊन आज या ठिकाणी उपस्थित झालेले आहेत जगातील सर्वाधिक मोठी क्रीडा स्पर्धा खेळण्यासाठी टेनिस बॉल क्रिकेटची. तर सर्वांचं स्वागत आहे. जे यूट्यूबच्या माध्यमातून आमचे प्रेक्षक जुडले गेलेत त्यांचं देखील जरूर स्वागत करू. हा चेंडू ऑफस्टंपच्या बाहेर पिचिंग केली गेली होती. ग-, गलीचे श-, क्षेत्ररक्षक हा चेंडू अडवतायत बॅटची कडा घेतल्यानंतर आणि धावसंख्या एकने पुन्हा पुढे जाणार आहे. धावसंख्या जाऊन पोहोचते ती तेरा धावांवर.
तेरा.
Loss of thirteen, loss of one wicket. दुसरं षटक सुरू असताना, दुसरी ओव्हर चालू असताना गोलंदाजी मार्कवर पुन्हा एकदा आपल्याला पाहायला मिळतील ते सद्दाम. खूप प्रत्येक खेळाडू या ठिकाणी काहीतरी स्वप्न घेऊन दाखल झाला असेल, जो मात्र आपल्या स्टेटमध्ये चांगला खेळला आहे त्या सर्व मोठमोठ्या खेळाडूंचं या ठिकाणी आगमन झालंय. पुढचा चेंडू एक मोठा फटका, रिव्हर्स स्वीपचा फटका खेळण्याचा प्रयत्न होता. अपील या ठिकाणी केलं गेलं आणि अपील या ठिकाणी जर पाहिलं तर पंचांनी फेटाळलंय. धाव, निर्धाव चेंडू, डॉट बॉल.
डॉट आहे.
तेरा धावांवर धावसंख्या या ठिकाणी पाहायला मिळते. थांबली आहे धावसंख्या तेरा धावांवर. आणि नक्कीच या ठिकाणी आयोजकांनी मला मराठी आणि हिंदी दोन्ही भाषांमध्ये समालोचन करण्याची संधी दिली, त्याबद्दल आभारी असणार आहे. पुढचा चेंडू थोडासा कमी गतीचा परंतु थोडी जास्त उंची दिली होती. ओव्हरपिच चेंडू होता, कव्हरच्या दिशेने खेळून काढला. एक धाव मिळणार आहे. धावसंख्या एकने पुढे जाते. धावसंख्या जर पाहिली तर जाऊन पोहोचते ती
Fourteen sir fourteen
चौदा धावांवर धावसंख्या जाताना पाहायला मिळते. टेनिस क्रिकेट विश्वातील मात्र सर्वांच्या नजरा, संपूर्ण जगाच्या नजरा या क्रीडा स्पर्धेवर लागलेल्या आहेत, टेन पी एलवर लागलेल्या आहेत. ज्या पद्धतीने पुढचा चेंडू पुन्हा एकदा चांगला फटका पाहायला मिळतोय. खोलवर टप्प्याचा चेंडू होता, कव्हरच्या दिशेने खेळून काढलेला आहे. धावसंख्या जर पाहिली तर एकने पुढे जाईल. धावसंख्या जाऊन पोहोचते ती
पंधरा.
पंधरा, fifteen, loss of one wicket. दोन ओव्हर झाले ना?
लास्ट ओवर है ना, एक बॉल बाकी है, एक बॉल बाकी है, वन टू
हा, एक बॉल बाकी. आफ्टर टू ओव्हर्स
एक नो बॉल दो
स्कोर कार्ड दोन ओव्हरच्या समाप्तीनंतर धावसंख्या जर पाहिली तर पंधरा झालेली आहे. खूप आभारी असू, कारण एक मोठी क्रीडा स्पर्धा संपूर्ण जगातील खेळाडूंसाठी एक मोठा प्लॅटफॉर्म. आणि पन्नास वर्षापूर्वी जर हा क्रिकेटचा खेळ पाहिला तर खूप छोट्या प्रमाणावर खेळला जात होता आणि तदनंतर हळूहळू प्रगती करत असताना मात्र हा खेळ एका आंतरराष्ट्रीय स्तरावर देखील जाताना आपल्याला पाहायला मिळतोय. खूप मोठी उपलब्धी या खेळाच्या माध्यमातून होताना पाहायला मिळते. लेदर बॉल क्रिकेटला समांतर असणारा हा खेळ परंतु आज खूप मोठी प्रगती करतोय. तर
पंद्रह धावसंख्या बॉलर्स नेम
दो ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड पंद्रह रनों पर पहले बल्लेबाजी करते हुए Eleven Warriors सुमित डेकले एकमात्र बल्लेबाज आउट होकर पैवेलियन के दिशा में जा चुके हैं। गेंदबाजी के लिए नए गेंदबाज खुद का जाहिद खुद का पहला और पारी का तीसरा ओवर लेके गेंदबाजी के लिए आएंगे। टेनिस क्रिकेट विश्व की समूचे इस प्रतियोगिता की तरफ नज़रें हमें देखने मिलती है, क्योंकि समूचे टेनिस क्रिकेट विश्व से खिलाड़ी इंडिया हो, पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, बांग्लादेश हो, ओमान हो, अमीरात हो, कुवैत हो, सभी देशों से टेनिस बॉल क्रिकेट खेलने वाले खिलाड़ी इस sharjah स्टेडियम की तरफ टेन पी एल के लिए दाखिल हुए हैं। तीसरा ओवर गेंदबाजी के लिए तैयार है जाहिद, तो बल्लेबाजी करेंगे
Arjun sorry sir Karim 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 Khan.
Arjun Karim, Karim Khan गेंदबाजी के लिए जाहिद। अगली गेंद ब्लॉक होल में करना चाहते थे, विकेट के सामने पाए गए एल बी डब्ल्यू, आउट होकर पैवेलियन की तरफ जाना पड़ेगा करीम खान को।
Thank you. Bunty नए बल्लेबाज बल्लेबाजी करने के लिए गुजरात के और एक धाकड़ बल्लेबाज बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं, जिन्होंने सुप्रीमो ट्रॉफी सांता क्रूज मुंबई हो, उडुपी प्रीमियर लीग हो, ये दोनों बड़ी टूर्नामेंट में अपने नाम का दमखम दिखा है। देखते हैं आज टेन पी एल में किस तरह का परफॉर्मेंस इस बंटी पटेल का रहता है। बल्लेबाजी के लिए तैयार है गेंदबाज जाहिद, बहुत अच्छी गेंद देखने मिली और ब्लॉक होल में डालना चाहते थे और सीधा स्टंप के सामने पाए गए बल्लेबाज और आउट होकर पैवेलियन की तरफ लौटना पड़ेगा। बहुत अच्छी गेंदबाजी देखने मिली है अभी तक यश बी लायंस इस टीम की, जबकि इस टीम के कप्तान भूषण है ना, भूषण जो नवी मुंबई के एक जाने माने क्रिकेटर भी कहे जाते हैं, गेंदबाजी के लिए जाहिद। अगली गेंद फुल टॉस थी, सीधा खिलाड़ी के हाथ में। भूषण जब तक गेंद को रुकाते कोई रन नहीं मिलेगी, रन निकालने की संभावना का पंद्रह रन। स्कोर कार्ड तीसरे तीसरा ओवर चलता हुआ। अच्छी गेंदबाजी देखने मिली। इसके पहले मैच में भी पैसिफिक वेंचर के सभी गेंदबाजों ने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की और बल्लेबाजों को रन बनाने नहीं दिए, मगर जब पैसिफिक वेंचर बल्लेबाजी करने के लिए आई थी, बहुत अच्छी बल्लेबाजी उनके द्वारा देखने मिली थी। देखते हैं इस मुकाबले में Eleven Warriors और अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर पिचिंग करने की कोशिश थी, कवर्स की दिशा में खेल दिया, एक रन मिलेगा, दूसरे रन लेने की कोशिश, एक ही रन पर संतुष्ट रहना पड़ेगा, जबकि दो विकेट पैवेलियन के तरफ लौट चुके हैं। तो ये और ये तीसरा ओवर चलता हुआ, तो थोड़ा सा रुक कर खेलना होगा और माइनस जो गेंदें हैं उनका इंतज़ार करना होगा। गेंदबाजी के लिए फिर एक बार जाहिद तैयार, sharjah क्लब इंड से गेंदबाजी करने के लिए। सभी के दर्शकों का हम तहे दिल से स्वागत करते हैं sharjah इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में टेन पी एल दुनिया की सबसे बड़ी टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता में गेंदबाजी करने के लिए फिर एक बार जाहिद, जो पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं और दाखिल हुए हैं यूएई में टेन पी एल के लिए। विकेट करने की कोशिश, पलों के खेलना चाहते थे, नो बॉल अंपायर ने करार दी, दो रन मिलेंगे। स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड आगे जाता हुआ अठारह अठारह रनों पर। ईस्टर्न ब्लू कैप्टन टॉस के लिए तुरंत आ जाइए। ईस्टर्न ब्लू कैप्टन ईस्टर्न ब्लू आणि कौन है? ईस्टर्न ब्लू कैप्टन तुरंत आ जाइए टॉस करने के लिए। टॉस कौन जीता?
टॉस एस बी लाइन फील्ड
तो नो बॉल फ्री हिट भी मिलेंगी। तो देखते हैं गेंदबाजी के लिए फिर एक बार फ्री हिट की ये गेंद बंटी पटेल जिन्होंने
बैट है ना।
बंटी है ना? बंटी देखते किस तरह की बल्लेबाजी फ्री हिट के इस गेंद पर की जाती है, जबकि बंटी बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी मुंबई में भी हमने देखी थी सुप्रीमो ट्रॉफी में, और समूचे TennisCricket विश्व उनके बल्लेबाजी जानते हैं। एक अनोखा स्टाइल है, अनोखा अंदाज है उनका बल्लेबाजी करने का। आज 10PL में किस तरह की बल्लेबाजी करते हैं देखते हैं। फ्री हिट की एक गेंद, जैद फिर एक बार गेंदबाजी के लिए करने के लिए तैयार sharjah क्लब इंड से। फ्री हिट के गेंद हेलीकॉप्टर तरीके से खेला गया स्ट्रोक, डीप स्क्वायर लेके खिलाड़ी आते, गेंद को पकड़कर थ्रो करते, तब तक एक रन मिलेगा। स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ
लेग बाइज कैसा हो गया? बैट से शॉट किया लेग बाइज लेग बाइज नहीं दिया।
और स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 19 रनों पर। ओवर नंबर तीसरा यहाँ चलता हुआ गेंदबाजी के लिए जायद।
यहाँ लेग बैट से शॉट खेला।
अब अगर देखा जाए तो टॉस जीता था पहले एस बिशया लायंस ने और टॉस जीतकर फील्डिंग करने का डिसीजन लिया था और बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया था यह
इलेवन जी सर।
Eleven Warriors को। और पहले बल्लेबाजी करते हुए अगर देखा जाए तो सुमित ढेकले जो TennisCricket विश्व के बहुत बड़े खिलाड़ी जाने जाते हैं और लेदर बॉल क्रिकेट में भी मुंबई क्रिकेट लीग ज-, कल रात की ही अपना मुकाबला खेल के यहाँ आए, मगर सुमित ढेकले को भी, अ, वा-, वापस जाना पड़ा। अच्छी गेंदबाजी, अ, देखने मिली। तीसरा ओवर चलता हुआ 19, अ, रन स्कोर कार्ड पर देखने मिलते हैं। इस मैदान की बहुत सारी यादें हमें आती है जब इस मैदान का क्रिकेट खेला गया। उन्नीस से 1982 में इस स्टेडियम का निर्माण क्या किया गया। इस स्टेडियम में अब तक देखा जाए तो बहुत सारे इंटरनेशनल मैचेस खेली गई है। वर्ल्ड रिकॉर्ड भी इसी मैदान के नाम पर है। 231 वन, वनडे मैचेस इस मैदान में खेली गई है। एक भी एक रिकॉर्ड है। अगर इस मैदान में टेस्ट क्रिकेट, वनडे cricket और टी ट्वेंटी ऐसा क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट के मैचेस खेले गए, मगर सबसे पहली सेंचुरी इस मैदान में 18 अप्रैल को खेली गई थी 1986 को जावेद मियांदाद द्वारा, जब 116 रनों की पारी उन्होंने खेली थी। इसी मैदान में भारत रत्न सचिन रमेश तेंदुलकर के नाम 7 सेंचुरीज भी है। और इसी मैदान में अगर देखा जाए तो वसीम अकरम, इनके नाम जो 10PL के ब्रांड एम्बेसडर भी है, उनके नाम सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड वनडे क्रिकेट में 122 विकेट इसी मैदान में अगर किसी ने ली है तो वसीम अकरम है। उसके बाद वकार यूनुस 114 वनडे इंटरनेशनल विकेट, उसके बाद मुर-, मुथैया मुरलीधरन 82, अ, वनडे विकेट्स इसी मैदान में ली गई है। और उसके बाद सकलेन मुश्ताक। तो फिर एक बार मैच की तरफ गेंदबाजी के लिए जाहिद अपना पहला और पारी का तीसरा ओवर लेके गेंदबाजी के लिए तैयार, बल्लेबाजी के लिए अर्जुन।
बन नहीं।
अनोखे ढंग से खेला गया है स्ट्रोक, रिवर्स खेलने की कोशिश और एक बेहतरीन स्ट्रोक यहाँ जड़ दिया। तैयारा मैक्सिमम सिक्सर, इस प्रतियोगिता का पहला रिवर्स स्वीप का सिक्सर देखने मिला बल्लेबाज अर्जुन के द्वारा। बहुत ही बढ़िया स्ट्रोक यहाँ टेनिस क्रिकेट विश्व की सबसे बड़ी प्रतियोगिता में खेला गया अर्जुन के बल्ले से। स्कोर कार्ड ने छलांग लगाई, स्कोर कार्ड जाता हुआ 25 रनों पर। गेंदबाजी के लिए फिर एक बार केविन पीटरसन की याद दिला दी इसी बल्लेबाज ने।
केविन पीटरसन की याद दिला दी।
एक बार अगली गेंद अच्छी गेंद थी, सम्मान दिया और एक रन मिलेगा। कवर शॉर्ट्स कवर की दिशा में गेंद को खेला और एक रन मिलेगा। स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 26 रनों पर। स्कोर कार्ड तीन ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड जाता हुआ 26 रनों पर। दुनिया की सबसे बड़ी टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम यूएई में खेली जा रही है और इस प्रतियोगिता को अगर हम देख रहे हैं तो Tayyara dot com present ten P L powered by Nafia tours and travels और Interglobe Marine W B T Teak Timbers Pacific Venture supporter sponsors है और की kitting partner double O के और F N B partners Delhi Darbar media partner Sony Max radio partner Suno one zero two four. और तीन ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर कर जाता हुआ 26 रनों पर। अगले ओवर के लेके गेंदबाजी के लिए तैयार है विकी भोईर, जो नवी मुंबई के रहने वाले हैं और महाराष्ट्र की बड़ी-बड़ी प्रतियोगिता उनके द्वारा भी अच्छी परफॉर्मेंस बड़ी-बड़ी प्रतियोगिता में दिखाई जाती है। नवी मुंबई के दारावे गांव के रहने वाले एक गेंदबाज, उम्र अगर उनकी देखी जाए तो 20-21 साल के हैं, मगर छोटी सी उम्र में बहुत बड़े कारनामे उन्होंने किए हैं और बड़ी-बड़ी प्रतियोगिता पर, परसों के दिन ही चेंबूर माहौल में मुंबई में बड़ी प्रतियोगिता थी और उसी प्रतियोगिता में भी बेस्ट बॉलर का खिताब हासिल किया था और इनो, इनको नवी मुंबई के एक्सप्रेस भी कहा जाता है। देखते हैं नवी मुंबई एक्सप्रेस sharjah में क्या करती है। गेंदबाजी के लिए तैयार Vicky Bhoir, man from Navi Mumbai Maharashtra, गेंदबाजी के लिए तैयार। बल्लेबाजी के लिए अर्जुन बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। अब तक दो छक्के अर्जुन के बल्लेबाजी से में देखने मिले। सत्रह रनों पर खेल रहे अर्जुन, तो बल्लेबाजी कर रहे हैं बंटी पटेल। अब तक दो रनों पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। सुमित और करीम खान के आउट होकर वापिस लौटने पर इस दोनों बल्लेबाजों ने अच्छी शुरुआत की है। गेंदबाजी के लिए तैयार है विकी। विकी के अगले गेंद स्क्वायर लेग की दिशा में खेलने की कोशिश, हवा में जाती हुई और कैच छूटा, कैच ड्रॉप। एक बड़ा स्ट्रोक खेलने की कोशिश जरूर की थी, मगर विकी अपना पेस से बीट किया था, मगर कैच छूटा।
कैच ड्रॉप होता हुआ स्कोर कार्ड में एक रनों से बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 27 रनों पर चौथा और प्रगति चलता हुआ विकी भोईर द्वारा। अर्जुन और बंटी बल्लेबाजी करने के लिए तैयार है। टेनिस बॉल क्रिकेट एक अगर देखा जाए तो सबसे बड़ी प्रतियोगिता टेनिस बॉल क्रिकेट की इस sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में। अच्छी गेंद फिर एक बार विकी भोईर द्वारा देखने मिली। एक रन मिलेगा स्कोर कार्ड में, एक रनों से बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ
बंटी सिंगल।
28 रनों पर। विकी भोईर अच्छी गेंदबाजी है और वेरिएशन भी अच्छी करते हैं, अच्छी पिचिंग भी रखते हैं, लाइनिंग लेंथ भी अच्छी रखते हैं, इसीलिए जाने जाते हैं विकी भोईर गेंदबाजी के लिए। फिर एक बार आज अच्छी पर, अच्छा परफॉर्मेंस देना होगा इस बड़ी प्रतियोगिता में, अपनी टीम को अगर जीता जिताना है तो विकी भोईर को।
Zero zero
अगली गेंद big hit, big hit, big hit, big hit, big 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 sixer, तैयारा मैक्सिमम सिक्सर छह रनों के लिए।
forty four.
Score card ने छलांग छलांग लगाई, स्कोर कार्ड जाता हुआ चौंतीस रनों पर।
Sir पानी तो मांगो।
एक बड़ा स्ट्रोक देखने मिला, शॉर्ट पिच गेंद थी और स्क्वायर लेग की दिशा में खेला गया एक बेहतरीन स्ट्रोक। जिस तरह से बल्लेबाजी कर रहे हैं अर्जुन, बहुत ही बड़े बढ़िया बल्लेबाजी आज अर्जुन द्वारा देखने मिली। तीन छक्के शामिल है आज की अर्जुन के पारी, पारी में। गेंदबाजी के लिए फिर एक बार तैयार विकी। अगली गेंद लास्ट मोमेंट में थर्ड मैन की दिशा में खेलने की कोशिश, टप्पा खाने के बाद अंदर आई थी और इन स्विंग के लिए यदि जाने जाते ये गेंदबाज अच्छा कमबैक किया जा रहा है विकी भोईर द्वारा। स्कोर कार्ड ने थर्टी फाइव पर loss of two wicket Eleven Warriors Yash B Lions के खिलाफ बल्ले बल्लेबाजी कर रहे रही है Eleven Warriors. इस टीम के बाद गेंदबाजी के लिए फिर एक बार तैयार विकी भोईर। अच्छा स्ट्रोक देखने मिला, बैक फुट पे गए, कवर पॉइंट की दिशा में खेला हुआ ये स्ट्रोक, दूसरे रन की कोशिश, दो रन मिलेंगे और दो रनों से स्कोर कार्ड में फिर एक बार बढ़ोतरी। अच्छी बल्लेबाजी देखने मिली है दोनों बल्लेबाजों द्वारा, बंटी हो अर्जुन हो, मैदान के हर एक कोने में स्ट्रोक लगाने की कोशिश कामयाब हो रही है दोनों बल्लेबाजों की। स्कोर कार्ड 37 रनों पर। जिस खेल ने हम सभी को दीवाना बना दिया है वो खेल
तन्नू भाई तन्नू भाई तन्नू भाई
टेनिस बॉल क्रिकेट का खेल, क्रिकेट का खेल sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में 10PL में सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत।
तन्नू भाई।
फिर एक बार शॉर्ट पिच गेंद थी, हुक करने की कोशिश, फाइन लेग की दिशा में सीमा रेखा के बाहर गेंद जाती हुई चार रनों के लिए।
Thirty one.
चार ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड जाता हुआ इकतालीस रनों पर दो विकेट के नुकसान पर Eleven Warriors शुरू दो विकेट के नुकसान पर सुमित और करीम आउट होने के बाद पारी को संभाला। अच्छी बल्लेबाजी देखने मिली। अर्जुन के के बल्ले से तीन बड़े स्ट्रोक आए। उसके बाद बंटी पटेल ने भी अच्छी बल्लेबाजी की और अर्जुन अगर देखा जाए तो 25 रनों पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। चार ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड जाता हुआ इकतालीस रनों पर।
बॉलर कौन है?
और चार षटकांचा खेळ या ठिकाणी संपतोय. चार षटकांच्या समाप्तीनंतर मी मात्र घेऊन जातोय. गेली तीस ते पस्तीस वर्ष संपूर्ण टेनिस क्रिकेट जगतावर आपल्या आवाजाच्या जोरावर ज्यांनी अधिराज्य गाजवले असे समालोचक आणि नक्कीच टेनिस बॉल क्रिकेटचा एक मोठा प्रवास ज्यांनी पाहिला आहे त्यांच्याकडे घेऊन जातोय हरीश पंड्या सरांकडे. यानंतर.
Thank you, Chandrakant Shete. So this is Sharjah International Cricket Stadium, and you are watching, uh, uh, 10PL, which is, uh, presented to you by Tayara.com, powered by Nafia Tours and Travels, event brought to you by Patromany Events. Support sponsor, Interglobe Marine, WBT Teak, uh, Timbers, Pacific Ventures Dubai, Kit partner OOK, F&B partner Delhi Darbar, media partner Sony Max, radio partner Suno 1024. So once again, welcome everyone, wherever you are watching, uh, 10PL Season 2, match number 2, being played between Eleven Warriors and Yash Bisia Lions. Eleven Warriors are invited, uh, to bat first, and we commence the fifth over. Very watchful in his approach, uh, batsman, uh, Arjun, who has been, uh, playing, uh, a great knock as an opener. He has laid the foundation. He's playing on 26, not out, and, uh, his partner Bunty Patel is playing on 9. So 2 wickets have fallen. Uh, first wicket on 3, second on 15. Sumit Dekle got out for 0 and Karim Khan for 3. What a great delivery that was.
Bowler Zaheer.
Zahir is uh, bowling from the Sharjah club end. There are two ends where commentary box is situated is a pavilion end, and uh, the far end is known as Sharjah club end.
He is the one bowler who took the wicket of Sumit Dhekle.
Zahir is the one guy who took wicket of uh, Sumit Dhekle. Oh, look at that. One of the best deliveries, stump to stump, and the results are evident. Rich dividend. Clean bowled. New batsman Jayesh Patil, also known as uh, JP in the cricket circle, the wonder boy from uh, Bhiwandi, Thane. And.
That delivery to the strong zone of batsman. Jayesh Patil definitely couldn't have avoided to play that, uh, delivery, and in the process, Pappu Todkar takes a beautiful catch and Jayesh Patil leaves on the score of After losing the toss, batting first, 11 Warriors are right now at, uh, 48 for 4. Zahir has taken 3 wickets. What a bowling by him. Such a magical spell by him and, uh, contributing.
Saddam ना bowler.
Saddam commences the fresh over, left arm round the wicket. New batsman is Mandar.
तुम्ही चालू का ठेवला फोन मला ते नाही समजत. आठ हजार रुपये बिल येईल.
Yash Bisia Lions, Oman.
गाडी आहे रोमिंग.
They are doing a great job against, uh, 11 Warriors.
मग काय?
Zaheer two over.
Bowling analysis of Zahir, 2 overs, 10 runs and 3 wickets.
Wifi भेटल्यावर चालू होईल.
Mandar is the new arrival at crease.
Phone बंद पडेल तिथे गेल्यावर मुंबईला direct.
This time, quicker delivery. He's reminding me of like lefty Malinga, the sidearm action, and, uh, bowls very quick. Really a muscle bowler, usage of shoulder to his advantage.
Tennis cricket is all about hard work, and where you pitch the ball in right areas, you are sure to get some help from the pitch. Let me tell you, this pitch is a belter, helping batsmen a lot. This time trying to play a reverse sweep, and, uh, look at the exquisite timing that will race to the fence for four. Super batting by Bunty Patel.
त्या मोबाईलचा काहीच उपयोग नाही, फक्त वायफाय,
And that shot was such an pleasing, uh, sight for the eyes.
video call नाही होत.
Reverse sweep is an art and you got to practice it. Endless hours of practice in the nets or maybe in the match.
Commentary team को तकलीफ हो रही है।
Sajjad now banging it short and once again trying to give it a whack. They go for a single and it slips and that will go out of the fence for four. Beautiful timing. 56 for four. Beautiful batting by Bunty. He's a one-man show.
19, is playing on 19.
He's playing on 19 individual runs, and these 19 runs are going to be so crucial if Eleven Warriors have to win this. Let's not forget, Eleven Warriors were semi-finalists in the first 10PL. What a great co-, fight they gave last, uh, season. This time, uh, not much movement of the feet and, uh, just trying to drill that shot again to make himself comfortable that how he should have played. So right now the score still
56.
remains at 56 for 4. First wicket on th-, 3, second on 15, third on 43, and fourth on 48. Arjun contributed with 26, Sumit 0, Karim Khan 3, and Jayesh Patil 1. Oh, that slipped out of his hands. This can happen sometimes. It's a no ball. This can happen probably sometimes because of heavy sweat, sometimes because of not able to grip. Immediately, he takes some sawdust and probably some soil on his hand to have a better grip. Let's not forget the ball has become old, so it's not like a typical new fur ball. Uh, uh, sometimes it becomes difficult to even grip the ball, which has got some kind of rough on it. And hope Sajjad recovers in the next delivery. Good job by Yash Bisia Lions so far. They have claimed 4 premier batsmen.
Again, look at that. Once again, a quicker delivery directed on the stumps. And it's a run out.
Keeping केल्या त्यांनी.
What a great throw on the stumps. And wicket number 5 falls.
चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे। चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे।
Irfan was the man. They say that the wicketkeeper should be the best fielder of the side, and Imran has precisely done that. And batsman out is Mandar Gurav, going out for 0. Captain of Eastern Blue is requested to contact here. Look at the irony. Mandar Gurav even could not face a delivery and gets out on a platinum duck, even without facing a delivery. And these are some moments that you cannot avoid.
Give this almost Still not going inside.
Time out होने वाला लगता है.
11 Warriors are requested to send their next batsman immediately. It should not take this much time. So Tanveer is busy with all the proceedings, uh, getting the matches done. Rafiq is the new batsman.
Rafiq
Palikutty ना? हाँ
छह ओवर के समाप्ति, 5 विकेटों के नुकसान पर, अ, रन बने हैं 58।
58.
आप देख रहे हैं 10PL season 2 sharjah के अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम से, जहां पर 10PL season 2 की शुरुआत हो चुकी है। ईस्टर्न ब्लू टीम अपने फोटो सेशन के लिए आ जाए प्लीज। नया ओवर करेंगे
दो ओवर इक्कीस रन जीरो विकेट।
जाहिद। सद्दाम 2 और 21 रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं किया।
जाहिद वही ना जिसने पहली ओवर डाला था, वही ना? हाँ वही ना, रफीक रफीक जाहिद जाहिद
जाहिद के नए ओवर की पहली गेंद बल्ले के निचले सिरे से लगकर बॉल चली गई थी फ्लाई स्लिप की दिशा में।
बंटी पटेल ने सिंगल निकाला।
एक रन बंटी पटेल के लिए। बंटी अब धीरे-धीरे खतरनाक पारी खेल रहे हैं और अब हम कह सकते हैं कि बंटी जिन्होंने बजा दी है यश बीसीआर लायंस के लिए खतरे की घंटी।
तीन पाँच दस तेरह तेईस रन बनाकर
23 रन बनाकर खेल रहे हैं बंटी पटेल और अब स्ट्राइक पर हैं रफीक। अगली गेंद चेंज ऑफ पेस कराया था, बॉल करने के बाद उनके गले से ग्रंट साउंड निकलता है।
बारा नंतर एकच दिवस.
बहुत कम खिलाड़ी ऐसे होते हैं लॉन टेनिस में, क्रिकेट में, जो ग्रंट की आवाज़ निकालते हैं। ग्रंट क्या होता है कि जब आप गेंद करते हैं तो एक्स्ट्रा जो स्ट्रेस आता है आपके बॉडी में, उसके वजह से आपके गले से आवाज़ निकलती है, उसको ग्रंट कहते हैं। लॉन टेनिस में मोनिका सेलेस ऐसी पहली खिलाड़ी थी जो ग्रंट आवाज़ से अपने प्रतिद्वंदी टीम का वहाँ पर ध्यान आकर्षित कर, किया करती थी।
हाँ हाँ क्योंकि मैं चार अभी चार
इस बार बल्ले का बाहरी सिरा और बॉल चली गई थर्ड मैन की दिशा में एक रन।
टीम इवेंट किया जैसा जैसा अभी टेन पी एल स्टार्ट किया है फ्रॉम गली गली से लेकर स्टेडियम तक
दोनों बल्लेबाज अब थोड़ा रुक कर खेल रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि हमारे चोटी के बल्लेबाज आउट हो चुके हैं।
स्टेडियम
रफीक खेल रहे हैं एक पर।
तो नेक्स्ट वीक अगर चार
इस ओवर की पहली तीन गेंदों में तीन रन बने हैं।
thanks thanks यार alright buddy you take care.
Eastern blues पिछले साल भी खेली थी, मुझे आज भी याद है ईस्टर्न ब्लूज और एसकेसी गोवा का वो मुकाबला जिसमें विश्वजीत ठाकुर मोठिया ने क्या लड़ाई लड़ी थी। पूरा स्टेडियम, पूरी दुनिया देख रही थी। रात के टाइम ये मुकाबला था और एसकेसी गोवा के लिए मोठिया और ओमकार देसाई और सामने हमने देखा था शिरू वेक, सुधीर तांडेल, ज़बरदस्त मुकाबला। इस बार एक और ग्राउंड साउंड के साथ ऑफ कटर बॉल अंदर की तरफ लाते हुए
टेन साठीच असतं.
डॉट बॉल ना?
डॉट बॉल।
काय
भरत लोहार को भी आप एक्शन में देखेंगे जो पहले 10 पीएल में अमाको चैलेंजर्स के लिए जिन्होंने हैट्रिक लिया था।
विकेट घेऊन काढला चांगलं
इस बार रिवर्स स्वीप लगा दिया गैप में और गेंद मैदान के बाहर नौ दो ग्यारह। लगना बंद हो गए हैं लेकिन चौके लग रहे हैं। रन चाहे छह में आए, चार में आए, एक में आए, दो में आए, लेग बाय आए, नो बॉल आए, रनों का आना जरूरी है। जैसे बिजनेस में टर्नओवर और प्रॉफिट जरूरी है, वैसे ही क्रिकेट में बल्लेबाजों के लिए रन बनना जरूरी है। उस चौके ने वहां पर रफीक को पहुंचाया पांच पर और टीम को पहुंचाया
रफीक पाँच टीम सर सिक्सटी फाइव।
पैंसठ रन पांच विकेट के नुकसान पर, 65। अगली गेंद इस बार गोज अंडर बॉल थी, सीधा चली गई विकेट कीपर के दस्तानों में, इमरान ने उसे गैदर किया। ओवर समाप्त हुए हैं सात और पहले बल्लेबाजी करते हुए Eleven Warriors का स्कोर है पैंसठ रन पांच विकेटों के नुकसान पर। अब सभी दर्शक जो यहाँ पर उपस्थित है स्टेडियम पर, उनका हार्दिक स्वागत है। हमारी कमेंट्री टीम द्वारा इस वक्त हमारे स्कोरर है मुबारक बंदरकर, जो कि क्रिकेट में बहुत रुचि रखते हैं और उन्हें भी ये सुनहरा अवसर मिला है कुछ कर दिखाने का। बहुत ही लाजवाब क्रिकेट यहाँ पर यश बिसिया लायंस बहुत अच्छा काम किया। देखिए पैंसठ रन खर्च हुए लेकिन पांच चोटी के बल्लेबाजों को आउट भी किया है। और शेर की यही खासियत होती है, जंगल में एक ही शेर होता है, दो पांच शेर हो नहीं सकते। तो यश बिसिया लायंस और आज भी मतलब जब लायन आता है तो बाकी के तमाम प्राणी जो है उसके लिए जगह बना देते हैं, इज्जत देते हैं, क्योंकि वो किंग है। और लायन के दो लायन को आप दूसरी पारी में देखेंगे, श्रेयस इंदुलकर और प्रथमेश पवार। लेकिन इस वक्त Eleven Warriors का बोलबाला बंटी पटेल और अर्जुन द्वारा बहुत अच्छी पारी खेली गई है आज। आखिरी ओवर
Twenty four Bunty is on twenty four.
Bunty 24 पर, दो ओवर 18 रन और एक विकेट ये बॉलिंग जाहिद की रही। और अब
Zahid ने दो ओवर में नवाज खान ने।
नवाज, नवाज खान, नवाज नाम या आते ही पाकिस्तान के मशहूर गेंदबाज सरफराज नवाज की याद आती है। कहते हैं कि पहला रिवर्स स्विंग भले ही इमरान खान ने ईजाद किया हो, लेकिन लाइन और लेंथ का बेताज बादशाह सरफराज नवाज हुआ करता था। इस बार कलाइयों से मोड़ दिया है गेंद को विकेटों के पीछे, बैकवर्ड ऑफ स्क्वायर बॉल चली गई थी, जहां पर एक रन पूरा किया, दूसरे की दौड़ लगाना चाहते थे। अब गेंद को सीधा थ्रो करे या अंडर हैंड थ्रो, और अब जाकर ये विकेट गिरता हुआ छठा आउट होकर वापस चले गए बैट्समैन, और ये बड़ी सफलता। इरफान ने थ्रो किया था और अब आए हैं राहुल जोगाड़िया।
नवीन बैट्समैन कौन है? राहुल जोगड़िया।
राहुल जोगड़िया के भी कई किस्से हैं, कई अच्छे प्रदर्शन हैं और वो Eleven Warriors से जुड़ चुके हैं।
राहुल ही है ना? बॉलर राहुल जोगड़िया बैट्समैन
बॉलर नवाज
नवाज की गेंद पटक करने का प्रयास, ये एक गोल्फ के खिलाड़ी की तरह शॉट खेला था आसमान में, और यहां पर एक और विकेट।
ऑन हैट्रिक.
आज कौन लिया वो?
चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे, चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे।
किरण पवार ने उस कैच को अंजाम दिया था और अब हैट्रिक पर आते हुए यहां पर
नहीं सर, हैट्रिक नहीं सर, रन आउट एक हो गया ना।
ओ रनआउट था, लेकिन आशा करते हैं कि वो हैट्रिक की तरफ आए, क्योंकि पूरा यश बिसिया लायंस ये सोच रहा है
एक रनआउट.
नवाज की गेंद पटक कर करने का प्रयास, ये गोल्फ के खिलाड़ी की तरह शॉट खेला था आसमान में।
ओमान में इस वक्त ओमान का मान बढ़ा दिया, सम्मान बढ़ा दिया है वहां पर गेंदबाज नवाज ने। नवाज की गेंदबाजी का राज समझ नहीं पाए वहां पर
दो बॉल हो गए सर। बंटी पटेल ने ट्वेंटी फाइव बनाया।
बंटी पटेल आउट होने से पहले 25 रन बनाए, अच्छी पारी खेली। अर्जुन के 26, बंटी के 25, ये दोनों के बीच में ही 51 रन बन जाते हैं
बंटी पटेल
और एक ताकत।
स्ट्राइक पर है राहुल जोगाड़िया, जो कि ऑलराउंडर है।
तीन बॉल बाकी।
कद उनका छोटा है, पर उनकी ख्याति जो है ये बहुत बड़ी है, ऊंची है। नवाज की गेंद इस बार लॉफ्ट कर दिया और एक और विकेट यहां पर पतन होता हुआ राहुल जोगड़िया की पारी समाप्त। पप्पू तोड़कर ने ये कैच लिया। पप्पू तोड़कर बहुत अच्छी कैचिंग आज कर रहे हैं। तीन कैच लिया ना, दो कैच पप्पू तोड़कर ने बल्लेबाजी को तोड़कर रख दिया है और
हैट्रिक पे नवाज।
हैट्रिक पर अब नवाज।
विश्वनाथ
पिछली तीन गेंदों में तीन विकेट गिरे हैं, पहले रनआउट और दो कैच आउट। हमारे इस मैच के अंपायर है कल्याणी घोरपड़े और करुणाकर कोटियन। करुणाकर कोटियन अपने ज़माने के राहुल इलेवन के बहुत जाने माने allrounder, Kalyani Ghorpade wicket keeper cum batsman. Khatau Mills के लिए बहुत साल क्रिकेट खेला कल्याणी घोरपड़े, तिलक चौक कल्याण, राहुल इलेवन, करुणाकर कोटियन विक्रोलियंस और राहुल इलेवन के लिए खेले। यूनाइटेड इंडिया एश्योरेंस को रिप्रेजेंट किया।
गौरव
Kalyani Ghorpade Bombay Mercantile Cooperative Bank के लिए खेले। ये कई बड़े खिलाड़ी हैं जो अब अंपायरिंग के रूप में खिदमत कर रहे हैं क्रिकेट की, सराहनीय काम। और पहले टेन पी एल में हमारे साथ बतौर अंपायर थे सतीश कुरूप, सुशांत मांजरेकर, कल्याणी घोरपड़े, करुणाकर कोटियन और इस साल हमारे साथ जुड़ चुके हैं फयाज शेख। नवाज को अब हैट्रिक का मौका और नए बैट्समैन है
सिराज अहमद और विश्वनाथ।
सिराज अहमद और विश्वनाथ। क्या हैट्रिक होगी? इस बार बॉल वहीं पर रुकी। नवाज ने बहुत अच्छा काम किया है, रनों की रफ्तार पर उसने स्पीड ब्रेकर लगा दिया है। शेर के जबड़े में वॉरियर्स ने हाथ डाला है।
आना नीचे। सिक्सटी सिक्स है।
छियासठ रन बने हैं और अब की बार ये चेंज ऑफ पेस,
अभी तक सर इस ओवर में एक रन दिया है और एक विकेट, दो विकेट डाल दिए।
इस ओवर
एक रन गया है इस ओवर में और अब तक दो विकेट आए हैं। टोटल विकेट जो गिरे हैं
फुल विकेट सर, आठ विकेट गिरे।
आठ। फुल टॉस बॉल घूमकर खेलने का प्रयास था, ये मलाल रहेगा कि मैदान के बाहर नहीं भेज पाए। एक रन जरूर वहां पर पूरा कर चुके हैं। स्कोर आगे बढ़ता हुआ
नो बॉल दिया शायद।
सिक्सटी सेवन
सड़सठ और ये नो बॉल।
नो बॉल अब यहाँ पर थोड़ी ताकत देता हुआ Eleven Warriors को। Eleven Warriors के 11 के 11 योद्धा दूसरी पारी में आप क्षेत्ररक्षण में देखेंगे।
नो बॉल सिक्सटी एट फिर।
अड़सठ रन आठ विकेटों के नुकसान पर। आप देख रहे हैं ten P L season two Sharjah के अंतर्राष्ट्रीय मैदान से, ऐतिहासिक मैदान जो चश्मदीद रहा कई अच्छे मुकाबलों का और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति का मैदान, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड sharjah का एक बोलबाला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में।
वो सुल्तान को बोलना।
इस बार यॉर्कर बॉल थी, बैकलिफ्ट को नीचे रखते हुए पहले रन को पूरा किया, दूसरे की दौड़ लगाना चाहते हैं वहां पर, पूरा कर पाएंगे या नहीं यह सवाल था, लेकिन आखिरकार दो रन पूरे किए। ये रन बनाने वाले बल्लेबाज रहे थे विश्वनाथ।
सेवेंटी।
आठ ओवर की समाप्ति पर सत्तर रन बने हैं आठ विकेटों के नुकसान पर, और मुकाबला जीतने के लिए इकहत्तर रनों का लक्ष्य दिया है यश बिसिया लायंस को Eleven Warriors ने। Welcome, uh, Mister Sami. Thank you, DJ. So now I request, uh, the organizing committee to present a token of, uh, appreciation and love to Mister Sami of Eleven Warriors.
71 ना?
Mister Sami has been a great supporter of cricket. Eleven Warriors, who can forget them last year? They made it to the semi-final. So I shall request Riaz Bhai to hand over a beautiful memento to Mister Sami. That's a crystal cut glass memento. Sami Bhai, welcome. Uh, how are you, first of all?
Alhamdulillah, doing good.
Sami Bhai, uh, last year your team reached semi-final. This year you have come up with a strong team. Sumit Dekle, uh, representing your team is a big honor. Uh, how are you looking forward to enjoy this tournament?
Uh, we have got a very good combination of players, and they have been playing all together, uh, most of the tournaments. So I hope they will deliver the best out of it.
And you have put hands in the jaws of lion.
Yeah.
Now you would want to take it out and snatch this game?
Yes, I will. We will definitely try that because we really would like to win the 10PL Champions Trophy.
Now tell me, when Sumit got out, were you in any kind of tension that your captain missed out, uh, on the scoring?
Yes. No, that, that is not the way to think because we have got a lot of players behind and it's uh, captaincy strategy. Whoever goes and plays for the power play, it happens mostly. So we try a luck uh, starting uh, power play.
If it really happens, if it uh, gets click, they might have uh, given out some uh, reasonable score in the power play.
How about innings of Arjun and Bunty Patel today? 26 by Arjun, 25 by Bunty.
Arjun have been playing for us uh, a lot of tournaments, and I have seen him outstanding in outstanding performance for each and every tournament. And uh, I remember he played for UPL also. He was the best performer in our team. And as usual, he has given his best even today for first match.
One final questions.
Yes.
What is one thing that is making uh, Eleven Warriors a different team than the others?
Uh, we we are, apart from the players and team, we are friends together. We have a very good relation and the combination. So we trust each other on the friendship, and that's what we are trying our level best to win the game.
Well, thank you so much for talking to us, Mr. Sami. It was a great honor. And uh, what he told that the USP of this team is that they are not just cricketers, they are friends, they are family. What a great uh, compliment. And now I shall request Mr. Shansha from Shansha Warriors to be here. Shansha Warriors from Pakistan. शहनशाह भाई आपसे गुजारिश है कि यहाँ पर आए। एक मुस्कुराता हुआ, हंसता हुआ नूरानी चेहरा, काली जुल्फे रंग सुनहरा, माशाअल्लाह। आइए
मैं भी शेर हूँ, मैं भी शायर हूँ।
भाईजान, एक शेर हो जाए।
हम गरीबों से दोस्ती कर लो, गुर बता देंगे शहनशाही का।
क्या बात है। तो आइए अब हम सत्कार करने जा रहे हैं शहनशाह वॉरियर्स के ओनर शहनशाह भाई का। मैं रियाज भाई से गुजारिश करूंगा कि यहाँ पर शहनशाह भाई का सत्कार और स्वागत करें।
दोन्ही आपले ह्याच्यात विकेट आमच्या तिथले विकेट.
शहनशाह भाई, सबसे पहले तो आपको अपने मुकाबले के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
अस्सलाम वालेकुम जी। Thank you.
पिछली बार आप जीत नहीं पाए थे, इस बार क्या तैयारी लेकर आए हैं?
इस बार इंशाल्लाह नए जोश और जज्बे से आए तो अपनी कोशिश होगी पूरा जीतेंगे इंशाल्लाह। लड़कों को मैंने मोटिवेट किया है कि इस बार कप लेकर जाना है इंशाल्लाह।
और पाकिस्तान की जनता चाहती है कि शहनशाह वॉरियर्स इस टूर्नामेंट को जीते, तो इस साल ऐसे कोई प्लेयर है जो आपको लग रहा है कि वाकई में आपके लिए काम अंजाम करेंगे?
जी जी, दो प्लेयर हैं इसमें, असजद अली और एक उमैर हैं जो कैप्टन उमर फारूक का कैप्टन कर रहे हैं। उन पे मुझे पूरा उम्मीद है इंशाल्लाह वो फुल सपोर्ट देंगे और अच्छा गेम करेंगे।
वसीम अकरम इस साल ब्रांड एम्बेसडर है, पाकिस्तान के लिए बहुत फ़ख्र की बात है। और ज़रूर आप चाहेंगे कि आखिरी दिन वसीम भाई के सामने इस टूर्नामेंट को खेलकर ट्रॉफी हाथ में ले।
इंशाल्लाह वसीम भाई के हाथ से मैं ही ट्रॉफी लूँगा।
और शहंशाह भाई, एक और चीज़, 10PL में आप पहले साल भी खेले, इस साल भी खेलने जा रहे हैं, क्या फीलिंग आती है जब आप इस इंटरनेशनल वेन्यू पर टेनिस बॉल टूर्नामेंट खेलने आते हैं?
सबसे पहले तो बचपन याद आता है और बचपन में मैं वसीम भाई के साथ ही खेलता रहा हूँ वहाँ पे सदर में। तो वसीम भाई को मैंने याद दिलाया है कि हम बचपन में इकट्ठे खेलते थे वहाँ कैंट की ग्राउंड में, तो उस वक्त भी इसी बॉल से खेलते थे। तो वसीम भाई इनके वर्ड थे, कहते आपने हमें रीबॉर्न कर दिया है, तो इस, ये हमारा रीबॉर्न है, उनका हार्ड बॉल से तो अभी खेल नहीं सकते, लेकिन हमने कहा चलो दोबारा वापस अपना शौक़ पूरा करें और नए टैलेंट को ऊपर लेकर आएँ इंशाल्लाह। मेन, मेन मकसद ये है कि हम ज़्यादातर जो नए लड़के हैं उनको इसी बॉल से लेके फिर हार्ड बॉल में लेके आएंगे इंशाल्लाह।
एक आखिरी सवाल, पाकिस्तान में टेप बॉल क्रिकेट बहुत चलता है और जो इंडिया में है टेनिस बॉल क्रिकेट बहुत चलता है, क्या फ़र्क आप महसूस करते हैं टेप बॉल और, अ, टेनिस बॉल क्रिकेट में?
बड़ा डिफरेंस है, टेप बॉल के जो है वो उसमें मूवमेंट इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन टेप बॉल से आपकी टाइमिंग ख़राब होती है। तो यही बॉल मैं अभी पाकिस्तान गया हुआ था, मैं अनाउंस करके आया हूँ नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह अक्टूबर नवंबर में पाकिस्तान में भी 10PL होगा इंशाल्लाह।
क्या बात है, इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया भाईजान हमसे बात करने के लिए। तो दोस्तों ये थे शहंशाह वॉरियर्स के ओनर शहंशाह भाई, और मैं अल्लाह ताला से ये दुआ करता हूँ कि शहंशाह भाई और शहंशाह वॉरियर्स शहंशाहों की तरह ज़िंदगी जिए और क्रिकेट खेलते रहे। आइए वापस लौट चलते हैं कुणाल दाते के पास।
शुक्रिया।
एक, आइए अब एक टॉस कर लेते हैं अगले मुकाबले के लिए, Eleven Warriors और, अ, ईस्टर्न ब्लूज। शहंशाह वॉरियर्स और ईस्टर्न ब्लूज का टॉस करेंगे।
राहुल ना?
You don't
JD ना JD?
Heads is the call, heads it is. Eastern Blues, you have won the toss. What decision you have taken?
And we are elected to bat, uh, bowl first.
Bowl first. Uh, you still have good memories of last year game with SKC Goa and fantastic cricket. Uh, how was the preparation this year?
Uh, you know, we have a good team now, like, you know, few changes from last time to this time. So there is nothing much, you know. We came as a, in a good team now.
You are playing against one of the best sides in Pakistan, Shahenshah Warriors. तो उनके सल्तनत को धोखा देने के लिए कुछ आपने प्लानिंग की है?
नहीं है तो पहली बार मुकाबला कर रहे हैं उनके सामने, तो it is a और you know good experience, you know, take a good team from Pakistan and we will give our best.
Last year you played superb. This year, are we going to see the same performance from you?
इंशाअल्लाह, we'll try our best.
Well, thank you so much for talking to us and wishing you good luck.
Thank you.
Umar.
तो सबसे पहले तो sharjah की सरजमीन पर आपका हार्दिक स्वागत है। क्या महसूस कर रहे हैं टेनिस बॉल टूर्नामेंट में आकर?
एक्चुअली मैं यहीं पे ही होता हूँ, तो sharjah में क्रिकेट वगैरह हम खेलते हैं सारे, लेकिन टेनिस बॉल हम लोगों के लिए थोड़ी सी न्यू है क्योंकि यूज़ टू ज़्यादा नहीं है। लेकिन अभी हमने सिर्फ इस टूर्नामेंट के लिए प्रैक्टिस की है लड़कों ने, सारों ने, कुछ पाकिस्तान से आए हैं, कुछ यहाँ के हैं, तो उम्मीद है इंशाल्लाह बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे।
और, अ, जैसे पिछले साल जुल्कारनैन साहब खेले थे और, अ, मतलब वसीम अकरम, अ, इस साल हमारे ब्रांड एम्बेसडर भी हैं, तो क्या मतलब कुछ एक अलग, अ, फीलिंग आ रही है कि इंटरनेशनल लुक है, इंटरनेशनल फील है, और पाकिस्तान में लोग 10PL के बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं?
असल में पाकिस्तान में ज़्यादा यही टेनिस बॉल ही लाइक की जाती है। हार्ड बॉल तो क्रिकेट है, लेकिन ज़्यादातर मेजॉरिटी जो है वो टेनिस बॉल ही खेलती है। तो दूसरा, इस तरह के टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ कराने से जो लड़कों को है वो एक अच्छा मौका मिलता है खेलने का। जिस तरह वो सिर्फ ये खेलने के लिए पाकिस्तान से यहाँ ट्रैवल किए हैं, और I think काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो फर्स्ट टाइम ट्रैवल कर रहे थे, तो बहुत अच्छा टूर्नामेंट है। और इंशाल्लाह शहनशाह भाई ने भी कहा है कि ये टूर्नामेंट को वो पाकिस्तान में भी स्टार्ट कर रहे हैं, नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह पाकिस्तान में भी होगा, तो फिर हम उम्मीद करते हैं कि दुबई से पाकिस्तान टीम्स जाएंगी।
तो हम तो इंशाल्लाह ये भी सोच रहे हैं कि आप हमें पाकिस्तान इनवाइट करें।
बिल्कुल, आप लोग इनवाइटेड हैं, मैंने आपके कहने से पहले कह दिया है, ठीक है।
<laughs> आप टॉस जीतते तो क्या डिसीजन लेते?
हम लोगों का भी डिसीजन पहले बॉलिंग ही था, लेकिन, अ, बैटिंग हमारी स्ट्रेंथ है। इंशाल्लाह ताला हम लोग, अ, कोशिश करेंगे कि अच्छा टारगेट करके तो उसको डिफेंड करें। बॉलर्स हमारे ज़्यादा परफेक्ट हैं, इंशाल्लाह बॉलिंग आप लोगों को हमारी पसंद आएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो दोस्तों, अभी अभी इस मैच के टॉस को जीता ईस्टर्न ब्लूज के कैप्टन ने और पहले बॉलिंग करने का फैसला किया है, आमंत्रित किया है शहंशाह वॉरियर्स पाकिस्तान को बल्लेबाजी करने के लिए। ये मुकाबला गर्मा गर्म तैयार हो रहा है, लेकिन इस वक्त कमेंट्री बॉक्स में तैयार है knowledgeable commentator Kunal Date. Thank you.
Yes sir, thank you Harish ji. तो आइए फिर से एक बार चलते हैं sharjah international stadium में 10PL का ये काफी बड़ा और तगड़ा मुकाबला। दो टीमें इस मैच में खेलती हुई, Eleven Warriors बनाम यश बीसीआर लायंस, जबकि 71 रन बनाने हैं ऑन हैट्रिक। ये गेंदबाज इस बार हल्के हाथों से खेल दिया शॉर्ट मिड विकेट की तरफ। एक रन यहां पर मुकम्मल करते हुए दोनों बल्लेबाज एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई 2 रन, जबकि पारी का ये पहला ओवर चलता हुआ। Eleven Warriors बनाम यश बीसीआर लायंस।
एक बेहतरीन मुकाबला, रख भरोसा खुद पर, क्यों ढूंढता है फरिश्ते, पंछियों के पास कहाँ होते हैं नक्शे, फिर भी ढूंढ लेते हैं रास्ते। तो इसी तरह से ये सफर चलता हुआ गली क्रिकेट से लेकर आज इंटरनेशनल स्टेडियम में टेनिस बॉल क्रिकेट का कारवां।
आज आपका पार्टनर पूरा छोड़ के आए।
This are, these are, uh, better.
जिस तरह से ये match में इकहत्तर रन बनाने हैं टीम यश बीसीआर लायंस को, प्रारंभिक बल्लेबाज इस मैच में कुछ कर नहीं पाए, जबकि पप्पू तोड़कर यहाँ पर एक रन बनाकर
Uh,
लास्ट टाइम अशरफ यादव
आउट हो चुके थे। बोल्ड किया था विश्वनाथ ने और उसी के साथ श्रेयस इंदुलकर जो पिछले टेन
बात किया ना मैं ईस्टर्न ब्लूज वर्सेस एसकेसी गोवा का मैच और
साजिद ये
पीएल के हीरो थे, मैन ऑफ द सीरीज के प्रमुख हकदार, ये भी जल्दी सस्ते में यहाँ पर आउट हो चुके हैं। इस बार ये गेंद फुलर लेन की गेंद थी, बैट एंड पैड टुगेदर हल्के हाथ से खेल दिया। फिर से एक बार मिड ऑन की तरफ सिंगल से यहाँ पर स्कोर में बढ़ोतरी होती हुई, कुल रन संख्या होती हुई तीन रन। हमारे बगल में मुबारक भाई काफी बढ़िया स्कोरिंग करते हुए ten PL Sharjah international stadium में एक बड़ी प्रतियोगिता टेनिस क्रिकेट लीग की। इसे एक बार विश्वनाथ लॉफ किया इस गेंद को ऑन साइड की ऊपर से, वाइड डिश लॉन्ग ऑन के ऊपर से ये आता हुआ लंबा छक्का, तैयारा maximum sixer. Tayyara dot com present ten P L powered by Nafia tours and travel. और ये एक लंबा छक्का ऑन साइड में खेला हुआ बल्लेबाज
इसे एक बार विश्वनाथ लॉफ किया इस गेंद को ऑन साइड के ऊपर से।
स्टेडियम लाओ।
इरफान की बैट से।
वहाँ से वेला सौ वाजता साढ़े छः
अच्छा क्रिकेट चलता हुआ इस मैदान के भीतर sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम, दुनिया की सबसे ज्यादा वनडे इंटरनेशनल मैच जिस स्टेडियम में खेली गई थी 231।
अशरफ एक मला माहिती
और ऐतिहासिक स्टेडियम, ऐतिहासिक मुकाबला, ऐतिहासिक टेन पीएल, जिस प्रतियोगिता का नाम स्वर्ण अक्षर में लिखा जाएगा, जिस तरह से प्रतियोगिता हो रही है। टेन पीएल सीजन वन काफी अच्छा रहा था, टेन पीएल सीजन टू आगाज अच्छा है, जिस तरह से ये प्रतियोगिता शुरू हुई, टाइम मैनेजमेंट काफी अच्छा होता है इस टूर्नामेंट का, बेहतरीन मुकाबले नजर आते हैं।
करीम करीम खान
महाराष्ट्र से काफी दर्शक देखते हैं इस प्रतियोगिता को।
Eleven Warriors भाई बॉलर कौन है? करीम खान है यार, बोलो ना इधर।
वो क्या करीम गुम है।
पारी का दूसरा ओवर यहाँ पर sharjah क्लब एंड से लेकर आएँगे Karim, boom boom Karim. Boom boom के नाम से जाने जाते करीम। तो देखेंगे इस बार कैसे गेंदबाजी करते हैं करीम, या फिर फील्ड सजाते हुए कप्तान सुमित ढेकले, जो नाला सोपारा के काफी मशहूर खिलाड़ी माने जाते हैं। शॉर्ट फाइन लेग की तरफ अच्छी गेंद थी, बैट का ऊपरी हिस्सा लेकर गेंद जा रही है गली की जानिब। तब तक एक रन पर्याप्त समय था दोनों बल्लेबाजों के पास। एक रन यहां पर मुकम्मल करते हुए बल्लेबाज एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई
दस रन।
10, एक मैजिकल फिगर।
किरण पवार क्यों ना आउट जो आउट हुआ ना थोड़ा सा
किरण पवार संघ दोन रन. ओके.
तो इस बार इरफान, ये दूसरी गेंद रिवर्स स्वीप खेलना चाह रहे थे, फिर से एक बार वहां पर फील्डर मौजूद। एक रन यहां पर मुकम्मल कर लेंगे इरफान। एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई 11 रन, जबकि पारी का ये दूसरा ओवर हमारे दूर वाली छोर से sharjah क्लब एंड से गेंदबाजी करते हुए गेंदबाज बूम बूम करीम, एक अच्छे पाकिस्तानी गेंदबाज माने जाते हैं, बूम बूम के नाम से काफी मशहूर। एक short third man short fine leg third yard circle के अंदर ये गेंद फुल टॉस थी, ऑन the toes इसे खेल दिया बैकवर्ड स्क्वायर लेग के ऊपर से। ये आता हुआ लंबा छक्का बल्लेबाज किरण पवार के बैट से, तैयारा maximum sixer. Tayyara dot com present 10PL powered by Nafia tours and travel. और इसी के साथ ये लंबा छक्का, एक लंबा सिक्सर, तैयारा मैक्सिमम सिक्सर। इस बार अच्छी गेंद थी, टप्पा गिरने के बाद थोड़ी की अंदर की तरफ आती हुई हल्के हाथों से खेलना चाह रहे थे, लेकिन यहां पर अंपायर का सिग्नल आता हुआ लेग बाइट्स एक्स्ट्रा की तौर पर यहां पर कुल रन संख्या में ऐड होता हुआ ये टोटल में एक्स्ट्रा रन। और उसी के साथ जबकि पारी का दूसरा ओवर चलता हुआ कुल रन संख्या होती हुई 18 रन। 71 रन यहां पर मुकम्मल करने बल्लेबाजी करने वाली टीम, जिस टीम के ओनर है शिबू भाई, यस बीशिया लायंस। और हरीश सर ने पहले भी कहा था, एक लायंस की तरह खेलना होगा, शेर की तरह खेलना होगा इस टीम को। इस बार पटकी हुई गेंद थी, पुल करना चाह रहे थे, लेकिन यहां पर लाइन देखना होगा अंपायर को। यहां पर कॉल आता हुआ ये खराब गेंद होगी, एक्स्ट्रा की तौर पर रन संख्या में बढ़ोतरी होती हुई एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई 19 रन।
नाइनटीन.
पिछले साल हमने देखा था वीरेंद्र सहवाग इस टेन पीएल के ब्रांड एम्बेसडर थे। इस साल टेन पीएल सीजन टू के ब्रांड एम्बेसडर वसीम दा, वसीम अकरम, एक मशहूर खिलाड़ी। इस बार अच्छी गेंद थी, शॉर्ट कवर की तरफ से खेल दिया डीप एक्स्ट्रा कवर की जानिब में। एक रन यहां पर मुकम्मल, उसी के साथ दौड़ पड़े थे दोनों बल्लेबाज। दो रन यहां पर मुकम्मल करते हुए बल्लेबाज इरफान अपनी टीम के लिए।
ट्वेंटी वन नहीं था इरफान नहीं। किरण ने छक्का मारल्यानंतर लेग बाय झाला ना।
तो इरफान काफी अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। एक छक्का इरफान ने लगाया, एक छक्का किरण ने लगाया। इस बार राउंड विकेट गेंदबाजी करेंगे। इस बार change of pace, slower one, पटकी हुई गेंद थी, थोड़ा सा पीछे रखा था, पूरी तरह से बीट करते चकमा देते हुए गेंद जाते हुए विकेट कीपर के दस्तानों में। इसी के साथ पारी का दूसरा ओवर यहां पर समाप्त हो चुका है। दो ओवर के समाप्ति के बाद कुल रन संख्या होती हुई बल्लेबाजी करने वाली टीम यश बीसीएल लायंस 21 रन, 71 रन यहां से बनाने हैं, 50 रन आने वाली। Thank you DJ. Tayyara dot com present 10 PL powered by Nafia tours and travel,
Siraj Siraj left.
जबकि हमारे support sponsor Interglobe Marine, VBT Teak Timbers, Pacific Venture, kitting partner double O K O O K, उसी के साथ F N B partner Delhi Darbar, media partner Sony Max, radio partner Suno 1024।
Siraj Siraj. One zero two four.
Event brought to you by Petroman Events.
Event brought you by Petroman Events, 10 PL 2018 season 2। काफी बेहतरीन ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोमैन इवेंट्स की जानिब से दूसरा सीजन आपके सामने sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में 10 पीएल सीजन 2। इस बार गेंदबाज
Siraj Ahmed.
Siraj Ahmad, ये पहली गेंद फुलर लेन की गेंद थी, बैट का ऊपरी हिस्सा लेकर स्लिप की जानिब यहां पर सुमित ढेकले गेंद को पकड़ेंगे, फेंकेंगे, तब तक एक रन यहां पर मुकम्मल करते हुए बल्लेबाज किरण एक रन के साथ यहां पर कुल रन संख्या होती हुई 22, 71 रन बनाने थे, यहां से 49 रन बनाने होंगे। आने वाली गेंदें होंगी 35।
काफी लंबे ऊंचे कद के गेंदबाज अच्छे रिदम में लाइन लेंथ दिशा से गेंदबाजी करते हुए फिर से एक बार, इस बार पटकी हुई गेंद थी, फ्रंट फुट पर आके खेलना चाह रहे थे मिड विकेट के ऊपर से, लेकिन यहाँ पर टाइमिंग अच्छा नजर नहीं आया। फिर भी एक रन यहाँ पर जरूर मिलेगा बल्लेबाज को, इरफान को। एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई 23 रन। sharjah international stadium में हम तहे दिल से सभी हमारे दर्शक जो यूट्यूब पर इस प्रतियोगिता को सुन रहे उनका स्वागत करते, इस्तेकबाल करते हैं। जिस तरह से प्रतियोगिता खेली जा रही है, बड़ा मुकाबला आपके सामने। फिर से एक बार गेंदबाज तैयार, left arm over the wicket. Kiran के लिए अच्छी गेंद थी, इन समय यहां पर देखा था बल्लेबाज ने, बैकलिफ्ट को नीचे कर दिया और स्वीप कर दिया इस गेंद को मिड विकेट की तरफ। एक रन यहां पर मिलेगा किरण को। अच्छे टच में नजर आ रहे किरण जिस तरह से खेल रहे, मेरिट के ऊपर यहां पर बल्लेबाजी करते हुए, जिस तरह से फुल टॉस गेंद पर उन्होंने छक्का लगाया बैकवर्ड स्क्वायर लेग के ऊपर से, यह अच्छी गेंद थी, इसे सम्मान दिया, हल्के हाथों से खेल दिया था मिड विकेट की तरफ। एक रन यहां पर मुकम्मल करते हुए किरण, एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई 24 रन। इस बार पटकी हुई गेंद थी, काफी बेहतरीन स्ट्रोक, लंबा ऊंचा स्ट्रोक आता हुआ ये तैयारा मैक्सिमम सिक्सर।
पेशावर कहाँ से? लाहौर, पेशावर,
Sialkot, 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 Shoaib Malik area से।
तो ये सियालकोट के बल्लेबाज है, लंबा छक्का।
बोला कि चंदू सर आप कंटिन्यू करो, मैं और हरीश सर हाईलाइटिंग करेंगे, ऐसा बोल रहे हैं।
इस बार फुलर लेन की गेंद थी, ऑफ ड्राइव इसे कर दिया, बैट एंड पैड टुगेदर।
हाँ
ऐसे ही बड़े खिलाड़ी होते, गावस्कर हमेशा कहते हैं, एक लंबा छक्का आया, उसके बाद एक रन यहां पर मुकम्मल कर दिया, स्ट्राइक को रोटेट किया, एक रन के साथ कुल रन संख्या मुबारक भाई यहां पर
बोलो रन बोलो।
Thirty one sir,
इकतीस, थर्टी वन, इकहत्तर रन यहां पर बनाने हैं बल्लेबाजी करने वाली टीम यश बीसीआर लायंस को। फिर से एक बार फुलर लेन की गेंद थी, बॉलर बैक ड्राइव यहां पर खेल दिया। अच्छा यहां पर प्रदर्शन दोनों टीम का। इस तरह से
thirty one sir, तीन ओवर।
तीन ओवर।
तीसरा ओवर यहां पर पारी का समाप्त होता हुआ, तीन ओवर के समाप्ति के बाद कुल रन संख्या होती हुई 31। औसत का अगर देखा जाए
बोलते हैं कि हमको लगा हरीश जी कौन आएगा, हम बोला भाई हरीश जी के चेले हैं हम।
दस दशमलव थ्री थ्री की औसत से यहां पर खेलते हुए नजर आ रहे बल्लेबाजी करने वाली टीम यश बीसीआर लायंस। 71 रन उन्हें बनाने हैं। 8 ओवरों का चलता हुआ यह मुकाबला, मैच नंबर 2 आज के दिन का इस 10 पीएल सीजन 2 में।
दो एक रन पे दो उसके बाद ट्वेंटी नाइन रन कर
करने के उसको बोल देता हूँ।
जबकि यहाँ पर पार्टनरशिप अगर देखा जाए
तीस दिखा रहा है
तीस रनों की पार्टनरशिप यहाँ पर दोनों बल्लेबाजों के बीच में अच्छा क्रिकेट नजर आ रहा है।
चलेगा।
इरफान रोजनी के साथ किरण पवार, इरफान अच्छी बल्लेबाजी करते हुए किरण ने एक लंबा छक्का जड़ा। तीस रनों की पार्टनरशिप। करंट रन रेट अगर देखा जाए दस दशमलव थ्री थ्री की औसत से यहाँ पर खेल जारी और यहाँ से रिक्वायर रन रेट अगर देखा जाए तो आठ की औसत से यहाँ पर रन बनाने हैं बल्लेबाजी करने वाली टीम यश बीसीआर लायंस को Eleven Warriors के सामने खेलते हुए।
मैं वो इधर मैं इधर।
तो फिर से एक बार दूर वाली छोर से sharjah क्लब इंड से गेंदबाज रफीक, अच्छी गेंद थी, बैकफुट पे जाके स्क्वायर कट कर दिया। इस बार बीट कर देगी ये गेंद, थर्ड मैन की तरफ आता हुआ गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर चार रनों के लिए। इमरान के बैट से आता हुआ एक अच्छा स्ट्रोक, स्क्वायर कट कर दिया। यहाँ पर सुमित ढेकलो को बीट करते हुए गली के जानिब से गेंद निकल गई थर्ड मैन बाउंड्री लाइन के बाहर चार रनों के लिए। बेहतरीन स्ट्रोक यहाँ पर इस चार रनों के साथ कुल रन संख्या होती हुई
ट्वेंटी टू रन बना के
पैंतीस।
Hello. Kunal, one minute I'll take. So we welcome Mr. Mohammed uh, Shoaib, Director uh, cum Marketing Head of Tayara.com, who are our title sponsors. So on behalf of all the cricket lovers during the world, we welcome Mohammed Shoaib Saab. Uh, good morning and warm welcome to you on behalf of organizers of 10PL. It's back to Kunal. Thank you.
Thank you. यहाँ पर कुल रन संख्या होती हुई सैंतीस।
हाँ दोन काढले.
इकहत्तर रनों का टारगेट यहाँ पर सैंतीस रन मुकम्मल कर लिए बल्लेबाजी करने वाली टीम यश बीसीआर लायंस। अच्छा क्रिकेट यहाँ पर खेलते हुए दोनों टीम, जिस तरह से ये मुकाबला चल रहा है। गेंदबाज रफीक कर्नाटका बीजापुर के गेंदबाज है, बढ़िया ऑलराउंडर। फिर से एक बार अच्छा स्ट्रोक, इस बार आउटसाइड ऑफ स्टंप की गेंद को यहाँ पर स्क्वायर लेग के ऊपर से खेल दिया था बल्लेबाज इरफान ने। दो रन मुकम्मल कर लिए, पर्याप्त समय था दोनों बल्लेबाजों के पास। बेहतरीन पार्टनरशिप होती हुई दोनों बल्लेबाजों के बीच, जिस तरह से किरण यहाँ पर संयम से खेल रहे, उसी के साथ यहाँ पर इरफान बेखौफ नीडर बल्लेबाजी करते हुए अपने टीम के लिए।
थर्टी नाइन
इसी के साथ कुल रन संख्या होती हुई
थर्टी नाइन सर।
उनतालीस, thirty nine, loss of two wicket. इस बार अच्छा स्ट्रोक, गेंद जा रही है डीप बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर से, रिवर्स से आता हुआ ये मैक्सिमम, तैयारा maximum sixer. Score moves on पैंतालीस, फोर्टी फाइव। यश बीसीआर लायंस, बेहतरीन बल्लेबाजी यहाँ पर इरफान बेखौफ होकर खेल रही इस बार, बैट एंड पैड टुगेदर सामने होकर खेल दिया, काफी बेहतरीन फुटवर्क था, दो रन मुकम्मल कर दिए। गैप्स को ढूंढ रही है, जिस तरह से दोनों बल्लेबाज खेल रहे हैं उन्हें पता है गैप्स कहाँ कहाँ मिलेंगे हमें। जिस तरह से बैटिंग हो रही है, अच्छी बैटिंग का मुजाहरा करते हुए इस बार बल्लेबाज इरफान अपनी टीम के लिए सियालकोट पाकिस्तान से बिलोंग करते और बेहतरीन क्रिकेट यहाँ पर दिखाया। इस तरह से इन्होंने मैच खेला है। ओहो, स्विंग इन मिस, इस बार टप्पा गिरने के बाद गेंद थोड़ी सी अंदर की जानिब घूमी, सीधा विकेट कीपर की दस्तानों में। इसी के साथ चार ओवर का खेल यहाँ पर समाप्त होता हुआ, चार ओवर के समाप्ति के बाद कुल रन संख्या होती हुई
फोर्टी सेवन।
47, लॉस ऑफ 2 विकेट। और आने वाली गेंदें यहां से होगी 24। 24 गेंदों में 24 रन यहां पर बनाने में। Asking run rate, require run rate अगर देखा जाए 6 के औसत से यहां पर रन बनाने हैं बल्लेबाजी वाली करने वाली टीम यस बीसीआर लायंस को। हम यहां पर थोड़ी देर रुकेंगे, हमारी वाणी को यहां पर विराम देंगे। आइए सुनते फिर से एक बार महाराष्ट्र के एक मशहूर कमेंटेटर, हिंदी और मराठी के काफी बढ़िया जानकार चंद्रकांत शेटे, इस आगे के खेल की आवाज आपके सामने, इस खेल का आंखों देखा हाल आपके सामने फिर से एक बार Chandrakant Shete. Thank you.
Thank you Kunal ji. बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी देखने मिल रही है किरण पवार और इरफान की तरफ से। किरण जो रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के पनवेल तहसील के सावले गांव के खिलाड़ी है और इस सीज़न अगर देखा जाए तो समूचे महाराष्ट्र के क्रिकेट में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान सियालकोट से जो बल्लेबाजी कर रहे हैं इरफान, आज अपनी टीम के लिए एस पी सी आर लायंस के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने मिल रहा है इस दोनों बल्लेबाजों द्वारा। दुनिया की सबसे बड़ी टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता 10PL में सभी दर्शकों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत। गेंदबाजी के में बदलाव किया जा रहा है। गेंदबाजी के लिए सिराज, अ, ये, पिछले साल अगर देखा जाए तो पैसिफिक वेंचर के लिए खेलते हुए बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी इस गेंदबाज ने की थी और, अ, एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने मिल रहा है टेनिस क्रिकेट विश्व में। देखते हैं इस वक्त किस तरह की गेंदबाजी उनके द्वारा की जाती है। 24 गेंदों में 24 रनों की ज़रूरत जीतने के लिए। गलियों से लेकर स्टेडियम तक का सफ़र टेन पीएल द्वारा देखने मिल रहा है। गेंदबाजी के लिए सिराज। अगली गेंद अच्छी गेंद थी, lower full toss, leg stump की तरफ गेंद पिचिंग देखने मिली, ऑन साइड की दिशा में खेल दी, मिड विकेट के क्षेत्र से थ्रो किया गया, तब तक एक रन मिलेगी और एक रन से स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 48, लॉस ऑफ 2 विकेट SBCL Lions. एक बेहतरीन टीम इस प्रतियोगिता में देखने मिल रही है। दोनों टीम, एक तरफ Eleven Warriors, दूसरी तरफ एस बी सी एल लायंस, एक अच्छी स्टार कास्ट दोनों टीम, टीम में देखने मिल रही है। दुनिया भर से आए हुए टेनिस बॉल क्रिकेट के खिलाड़ी, टेनिस बॉल क्रिकेट स्टार इस प्रतियोगिता में शिरकत करते नजर आएंगे। 16 बड़ी टीमें इस प्रतियोगिता में शामिल। सिराज अगली गेंद सामने की तरफ खेलना चाहते थे, मिड ऑफ की तरफ कैच आउट हुए और वापस लौटना पड़ेगा बल्लेबाज इरफान को।
चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे, चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे।
विकेट का पतन होता हुआ मिड ऑफ की तरफ से गेंद मिड ऑफ के ऊपर से मारने की कोशिश कर रहे थे, लोअर फुल टॉस गेंद और अच्छा कैच वहाँ लपक लिया और आउट होकर पैवेलियन की तरफ जाना पड़ा। बल्लेबाजी के लिए 47 रनों की पार्टनरशिप साझेदारी भी एक महत्वपूर्ण इधर यहाँ हुई थी और आउट होकर पैवेलियन की तरफ लौटना पड़ा। बल्लेबाजी के लिए आए हैं और एक मशहूर खिलाड़ी टेनिस क्रिकेट विश्व के इस साल उडुपी प्रीमियर लीग जो प्रतियोगिता थी इस खिलाड़ी द्वारा बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहा। और अब अगर इस खिलाड़ी के बारे में और कहा जाए तो 8 से 9 मैन ऑफ द सीरीज़ की बाइक और man of the series 4 wheeler car भी जीत चुक, चुके हैं। और दूसरी तरफ जिस खिलाड़ी के नाम पर एक हाथ से छक्के लगाने में मशहूर रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के खिलाड़ी किरण पवार बल्लेबाजी के लिए तैयार। और रायगढ़ में भी बहुत बड़ी प्रतियोगिता देखने मिलती है। रायगढ़, हमारे रायगढ़ कॉमेंटेटर एसोसिएशन भी रायगढ़ में कार्यरत है। गेंदबाजी के लिए सिराज। अगली गेंद हुक करना चाहते थे, बैट का किनारा लिया, शॉर्ट फाइन लेग की दिशा में एक बेहतरीन कैच, किरण पवार को भी आउट होकर पैवेलियन की तरफ लौटना पड़ेगा।
चल उड़ा दे किल्ली आज यार रे।
ग्यारह रन बनाकर वापस लौटना पड़ा किरण पवार को। किरण पवार की अगर पारी देखी जाए तो उसमें एक छक्का भी शामिल था, मगर वापस लौटना पड़ेगा। एक अच्छी साझेदारी जरूर हुई थी इरफान और किरण के बीच, मगर किरण सिराज जो एक बेहतरीन गेंदबाज है, इस साझेदारी को तोड़ा और दोनों बल्लेबाजों को पैवेलियन की तरफ लौटना पड़ेगा। गेंद बल्लेबाजी के लिए नए बल्लेबाज और एक टेनिस क्रिकेट विश्व के बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक, जो लेदर बॉल क्रिकेट में भी एक बहुत बड़ा नाम कहा जाता है बल्लेबाजी के लिए, जो मुंबई सिवड़ी से भी बिलोंग करते हैं और रत्नागिरी जिले के चिपलून सावर्डे से भी बिलोंग करते हैं। बल्लेबाजी के लिए प्रथमेश पवार, नाना नाम से भी जो जाने जाते हैं, बल्लेबाजी के लिए तैयार। पिछले दो सालों में अगर देखा जाए टेनिस क्रिकेट विश्व में इस खिलाड़ी का जो परफॉर्मेंस है बेहतरीन रहा है। बड़ी बड़ी प्रतियोगिता में अपना परफॉर्मेंस के वजह से बड़ी बड़ी प्रतियोगिता अपनी टीम के लिए जिताने में कामयाब हुए हैं। हैट्रिक की राह पर सिराज। अगली गेंद पॉइंट की तरफ खेले और पिच गेंद थी, पॉइंट की दिशा में खेलने की कोशिश, एक रन मिलेगा। एक एक रनों से ये मैच आगे जाता हुआ। अगली पिछली दो गेंदें अगर देखी जाए तो बहुत अच्छी थी, हैट्रिक की राह पर थे सिराज, मगर स्कोर कार्ड एक रन से आगे जाता हुआ स्कोर कार्ड 49। जीतने के लिए इकहत्तर रनों की ज़रूरत, अभी भी जीतने के लिए बाईस रनों की ज़रूरत है। गेंदबाजी के लिए तैयार फिर एक बार सिराज, बल्लेबाजी के लिए बाएं हाथ के एक मशहूर बल्लेबाज समूचे महाराष्ट्र टेनिस बॉल क्रिकेट के भूषण पाटिल, नवी मुंबई तुर्भे बल्लेबाजी के लिए तैयार टेन पी एल इंटरनेशनल में। अगली गेंद काफी गति से गेंद की ऑफ स्टंप के बाहर पिचिंग, पिचिंग होने के बाद सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में जाती हुई हर एक डॉट बॉल मैच की तरफ लेके आएगी। स्कोर कार्ड अगर देखा जाए तो उनचास रनों पर रुकता हुआ हर एक डॉट बॉल मैच की तरफ लेके जाएगा Eleven Warriors को और हर एक रन मैच की तरफ लेके जाएगा यश बीसीआर लायंस को। दो बेहतरीन, दो दो तगड़ा, एक बहुत ही तगड़ा मुकाबला चलता हुआ दो बड़ी टीमों में बड़ी प्रतियोगिता में। गेंदबाजी के लिए फिर एक बार सिराज,
उन्नीस बॉल बाईस रन।
19 गेंदों में 22 रनों की जरूरत। हिट नहीं हो सका, अगर डायरेक्ट हिट होती तो भूषण पाटिल को भी वापस लौटना पड़ता था। अच्छी गेंदबाजी इस ओवर में देखने मिली सिराज द्वारा, दो विकेट भी झटकाए और
तीन रन दिए।
पाँच ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड जाता हुआ पचास रनों पर, फिफ्टी, पचास रन पूरे किए यश बीसीआर लायंस ने चार विकेट के नुकसान पर। टेनिस बॉल क्रिकेट एक ज़माने में छोटा, ये छोटे छोटे गांवों में खेले, खेला जाने वाला एक खेल, गलियों में खेला जाने वाला एक खेल, रास्ते पे खेला जाने वाला एक, एक खेल आज इंटरनेशनल स्टेडियम पे खेला जा रहा है। बहुत बड़ी उपलब्धि है टेनिस बॉल क्रिकेट विश्व के लिए इस प्रतियोगिता द्वारा। अगर देखा जाए गेंदबाजी में तक, तकदिली गेंदबाजी में विश्वनाथ जाधव और एक ऐसे खिलाड़ी है जिन्होंने पिछले दो सालों से टेनिस क्रिकेट विश्व में आप बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी का रहा है। गेंदबाजी के लिए तैयार विश्वनाथ जाधव जो भी पालघर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, गेंदबाजी के लिए तैयार है। देखते हैं आज किस तरह की गेंदबाजी उनके द्वारा की जाती है अपनी टीम के लिए। या अगर Eleven Warriors का अगर देखा जाए तो इस वक्त विकेट की ज़रूरत है और यस बीसीआर लायंस को विकेट रुकाने होंगे और स्कोर कार्ड को आगे लेके जाना होगा। गेंदबाजी के लिए तैयार
बॉलला तेरा रन दिले, दोन विकेट. सिराज.
सिरा विश्वनाथ। भूषण पाटिल के लिए बड़ा स्ट्रोक खेलने की कोशिश, भूषण पाटिल के बल्ले से big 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 sixer. Tayara maximum sixer Bhushan Patil के बल्ले से। भूषण पाटिल इसीलिए जाने जाते हैं जबकि तुर्भे गांव के लिए बहुत सारी प्रतियोगिता जिताई है, नवी मुंबई के लिए, एसपी इलेवन दादर के लिए, और आज बल्लेबाजी करी है यश बीसीआर लायंस के लिए भूषण पाटिल। नवी मुंबई के सुपरस्टार भी कहे जाते हैं टेनिस क्रिकेट विश्व के। आज बेहतरीन परफॉर्मेंस भूषण द्वारा। अगली गेंद फिर एक बार मिड विकेट के क्षेत्र में इसको स्ट्रोक लगाने की कोशिश, एक रन मिलेगा। स्कोर कार्ड एक रन से आगे जाता हुआ
फिफ्टी सेवन.
57, loss of four wicket. Yes BCR Lions और Eleven Warriors दो बड़ी टीमों में ये मुकाबला चलता हुआ sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में ten P L Tayyara dot com present ten P L powered by Nafia tours and travels. सभी दर्शकों का इस प्रतियोगिता में तहे दिल से हार्दिक स्वागत। विश्वनाथ अगली गेंद फ्लिक कर दी मिड विकेट के क्षेत्र में, एक रन मिलेगी प्रथमेश पवार नाना को, एक रन मिलेगी यस बीसीआर लायंस को। टेनिस क्रिकेट का ये खेल 120 ग्राम की ये टेनिस बॉल क्रिकेट की गेंद अगर देखा जाए तो हर एक स्टेट में, इंडिया में भी अलग-अलग गेंद से ये टेनिस बॉल क्रिकेट का खेल खेला जाता है।
अगली गेंद भूषण के लिए बिग स्ट्रोक, बड़ा स्ट्रोक लगाने की कोशिश, हवा में गेंद खिलाड़ी के गेंद के नीचे और एक कैच ड्रॉप होता हुआ भूषण पाटिल जैसे एक धाकड़ बल्लेबाज का कैच ड्रॉप हुआ। देखते हैं कैचेस विन the matches cricket में कहावत है और एक रन से स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ
हाँ
59, इकहत्तर रनों की ज़रूरत जीतने के लिए, अभी भी 12 रनों की ज़रूरत इस मैच को जीतने के लिए। विश्वनाथ गेंदबाजी के लिए फिर एक बार ऑन साइड की दिशा में प्रथमेश कलाइया का इस्तेमाल किया और मिड विकेट के क्षेत्र में स्ट्रोक खेला। स्कोर कार्ड एक रन से आगे जाता हुआ। sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम, जिस स्टेडियम की खासियत है दुनिया में सबसे ज़्यादा वनडे मैचेस अगर किसी स्टेडियम में खेली गई है तो इस मैदान में खेली गई है। हाल ही इसी मैदान में बहुत सारे रिकॉर्ड्स भी देखने मिलते हैं। इसी मैदान की बहुत सारी यादें समूचे क्रिकेट विश्व की। विश्वनाथ भूषण के लिए फिर एक बार बड़ा स्ट्रोक लगाने की कोशिश, हवा में गेंद, खिलाड़ी गेंद के नीचे और
भूषण आउट
वापस लौटना पड़ेगा भूषण पाटिल को।
नौ रन मिले।
9 रन की बारी, भूषण का विकेट का पतन, भूषण पाटिल को आउट होकर पेवेलियन की तरफ लौटना पड़ा। अभी भी स्कोर कार्ड रुका हुआ
स्कोर सर हो गया सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी
60 रनों पर जीतने के लिए अभी भी 11 रनों की जरूरत, जबकि
दस रन दिए शोएब तीन ओवर दोन दोन ओव्हर दोन ओव्हरला दहा रन दिले.
12 गेंदों में 11 रनों की जरूरत। दो बड़ी टीमों में मुकाबला चलता हुआ, क्रिकेट का अविश्वसनीय खेल, अद्भुत खेल और इस अद्भुत खेल खेला जा रहा है यूएई में sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में। 12 गेंदों में 11 रनों की जरूरत। गेंदबाजी में तब्दीली, गेंदबाजी के लिए ऐसा गेंदबाज गेंदबाजी के लिए आया है। महज 20 साल की उम्र में इस खिलाड़ी ने गो ठाणे डिस्ट्रिक्ट के शाहपुर तहसील के गोकुल नामक एक छोटे से गांव से लेके sharjah स्टेडियम के अंदर जो खिलाड़ी सिर्फ महज 20 साल की उम्र में आ चुका है, उसका नाम है जयदीप भोंडिवले, जेडी नाम से भी परिचित है एक खिलाड़ी और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहा है पिछले 3 साल से। अगर देखा जाए तो बड़ी-बड़ी प्रतियोगिता में इस खिलाड़ी ने अपने नाम का परचम लहराया है। देखते हैं आज किस तरह का परफॉर्मेंस रहता है जेडी का। स्वर्गीय रतन भाऊ पाटिल स्मृति चषक हो, सुप्रीमो चषक हो, फिलहाल गोवा में, गोवा में जो टूर्नामेंट हुआ, रत्नागिरी में जो टूर्नामेंट हुआ, भिवंडी में जो टूर्नामेंट हुआ, मुंबई में भी बहुत सारी प्रतियोगिता में इसी जेडी ने महज 20 साल की उम्र वाला एक खिलाड़ी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया। देखते हैं आज इस वक्त इस मैदान में क्या करता है जेडी।
पहली गेंद जेडी की बहुत अच्छी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर फुल लेंथ की गेंदबाजी करने की कोशिश, मगर एक रन मिलेगा। मुकाबला काफी या तगड़ा मुकाबला चलता हुआ, 11 गेंदों में जीतने के लिए 10 रनों की जरूरत। बल्लेबाजी के लिए नवाज, नवाज खान और एक धाकड़ बल्लेबाज जो रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के रोहा तहसील के नागोटने गांव से बिलोंग करते हैं, आज अपने वही ना, नागोटने गांव का नाम लेके sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में दाखिल हुए। देखते हैं नवाज किस तरह की बल्लेबाजी करते हैं। अच्छी गेंदबाजी नवाज द्वारा इसी, अ, मैच में, अ, हुई थी।
एक ओवर में पाँच रन दो विकेट।
जेडी नवाज के लिए फुल टॉस गेंद, नवाज के बल्ले से निकला हुआ ए स्ट्रोक, खिलाड़ी गेंद के नीचे, मगर जिस तरह लगान पिक्चर में हमें जो सीन देखने मिला था, आज एक बार फिर इसी मैदान में देखने मिला। राहुल जोगाड़िया जैसा बड़ा एक अच्छा जो फील्डर जाने जाते हैं, उनके द्वारा कैच तो लिया गया, मगर पाव जो है वो सिक्सर के बाहर था। सिक्सर एक तैयारा बैंड सिक्सर देखने मिला नवाज के बल्ले से।
सिक्सटी सेवन स्कोर हाँ सेवेंटी वन सिक्सटी सेवन।
67 स्कोर कार्ड ने छलांग ली। जेडी का ये लोअर फुल टॉस गेंद थी। नवाज जो काफी बेहतरीन बल्लेबाजी करते हैं उनके द्वारा फिर एक बार नवाज की बल्ले से big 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 sixer. चेंडू सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए फिर एक बार तैयार रहा मैक्सिमम सिक्सर 6 रनों के लिए। और इस तरह ये मैच जीत लिया है यस बीसीएल लायंस ने। बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया, गेंदबाजी में बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया, बल्लेबाजी ने में, और एक Eleven Warriors जैसी तगड़ी टीम को पराजित करके जीत हासिल की sharjah इंटरनेशनल स्टेडियम में 10PL में। कुणाल।
Mic mic on.